महाराज श्री, हमारे चार वेद हैं जिसमें बहुत कुछ है, तो हम चाहेंगे कि कुछ बातें आप हमारे यूथ को भी बताएं।
तुम्हारा सौभाग्य तुम्हारे सामने है तो तुम्हें उसके लिए खड़ा होना पड़ेगा, उठना पड़ेगा। उद्यानम ते पुरुष नावयानम, तुम्हारा जीवन ऊपर उठने के लिए, आगे बढ़ने के लिए है, न कि गिरने के लिए। अगर मैं कर्मशील बन जाता हूँ और कर्मठ होकर के कर्मयोगी बनकर आगे बढ़ता हूँ तो सफलता कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, बाएं हाथ का खेल बन सकती है।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का जागो with Sudhanshu ji Maharaj podcast की एक और कड़ी में। महाराज श्री, हमारे चार वेद हैं जिसमें बहुत कुछ है, जीवन जीने की कला है, हमारी संपूर्ण संस्कृति के बारे में उसमें इतनी चीज़ें विद्यमान हैं, तो हम चाहेंगे कि कुछ बातें आप हमारे यूथ को भी बताएं, क्योंकि आज का जो एपिसोड है वो यूथ के लिए स्पेशली है।
वेदों को यदि हम लेके चलते हैं वेद को, तो वेदों में बहुत बहुत तरह का संदेश है, उसको माना जाता भगवान की वाणी है। उत्क्राम महते सौभगाय, महान सौभाग्य के लिए उठ खड़े हो, तुम्हारा सौभाग्य तुम्हारे सामने है तो तुम्हें उसके लिए खड़ा होना पड़ेगा, उठना पड़ेगा। अब ये उठने का मतलब है जिस परिस्थिति में आप हैं वहाँ से ऊपर उठ ऊपर उठिए, जिस दशा में आप जी रहे हैं वहाँ से ऊपर उठिए, क्योंकि जब तक आप ऊपर नहीं उठेंगे तो आपको परिस्थितियाँ नीचे गिरा देंगी। एक छोटा सा बीज जब उगना चाहता है तो कितनी बड़ी क्रांति उसके अंदर होती है कि दो अंकुर उसके अंदर से निकलते हैं, एक जड़ बनता है और एक अंकुर बन करके बाहर आता है। तो आप समझ लीजिए कि धरती फोड़ करके उसको बाहर आना पड़ता है, और बाहर भी आ जाए तो उसके बाद उसकी स्थिति है कि उसको कीड़े खाने की कोशिश करते हैं, उससे भी वो पार निकलता है। फिर चिड़िया, जानवर, और थोड़ा और बड़ा हो जाए हवाएं, मौसम, इन सब को पार करके कोई बीज पेड़ बना करता है। इसी तरह से हर आदमी को अपनी परिस्थितियों से ऊपर उठना होता है। तो एक संदेश ये, एक संदेश और देखें, जहां कहा उद्यानम ते पुरुष नावयानम, तुम्हारा जीवन ऊपर उठने के लिए, आगे बढ़ने के लिए है, न कि गिरने के लिए। तो गिरना सहज हो सकता है, ऊपर उठना मुश्किल हो सकता है। जिन लोगों को कठिनाइयों के पार जाने के लिए अपने मन के अंदर ललक होती है, जोश होता है, तो एक बात जरूर ध्यान रख लीजिए कि शुरुआत में कठिनाइयाँ डराया करती हैं, और जब कठिनाइयाँ आसान बन जाती हैं तो आदमी के पास में एक गुण आ जाता है कि वो चुनौतियों को स्वीकार करता है, और जिनको चुनौतियाँ स्वीकार करनी आ जाती है उनकी ज़िंदगी आसान बन जाती है। इसलिए मैं ये कहा करता हूँ, कठिनाई की तरफ जाओगे ज़िंदगी आसान बनेगी, आसानियों की तरफ दौड़ोगे, जिंदगी कठिन होती जाएगी। इसलिए हर दिन अपनी कठिनाइयों को जीतने की चेष्टा हर किसी को करनी चाहिए। और मंत्र देखें हम लोग, कृतम में दक्षिणे हस्ते जयो में सब व्याहिता। भगवान ये कहते हैं मेरे दाएं हाथ में पुरुषार्थ है तो सफलता बाएं हाथ में है। मतलब अगर मैं कर्मशील बन जाता हूं और कर्मठ होकर के कर्मयोगी बनकर आगे बढ़ता हूं तो सफलता कोई मुश्किल चीज नहीं है, बाएं हाथ का खेल बन सकती है। ये संदेश वेदों के हैं। और अगर हम लोग वैदिक शिक्षाओं के विषय में विचार करें तो शिक्षाएं इतनी इतनी अद्भुत हैं, जहाँ कहा गया है कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजी विशेषतम समा, सौ वर्षों तक जीने की कामना करना, लेकिन कर्मशील रह करके आप जीने की कामना कीजिए। जिंदगी से भागिए नहीं, कर्म करते हुए जिए। जो कर्मशील रहते हैं तो उनकी जिंदगी अपने आप में कीमती बनती है, और जो कर्महीन बन करके अकर्मण्य बन करके रहते हैं उनका जीवन सौंदर्य से परिपूर्ण नहीं रह पाता। इसलिए हर आदमी को अपने जीवन को सुंदर बनाने के लिए कार्य करना चाहिए कि वो कर्मशील रहे। और एक और संदेश हम लोग पढ़ते हैं जहाँ कहा गया असुरिया नाम ते लोका अंधेन तमसा व्रता। वे लोग जो आत्महत्या करने वाले या जिंदगी को मारने की चेष्टा करते हैं, खुद को मिटाने में लग जाते हैं, वो मर कर के भी चैन नहीं पा सकते, क्योंकि वहाँ अंधेरी योनियों में जाकर के गीते जीते हैं या वहाँ पर जाकर गिरते हैं। इसलिए अब तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, पर मरकर भी चैन नहीं पाया तो फिर किधर जाएंगे। इसलिए वेदों को अगर आप देखें तो अनेक अनेक तरह से, क्योंकि मैंने तो एक चुटकी में जो आया वो मैं आपको बता रहा हूँ, और अगर हम इस पर विचार करने लग जाएं तो ये इतना बड़ा ज्ञान है कि इसको सागर नहीं महासागर आप कहेंगे, ये अनंत है वेदों का ज्ञान।
बिल्कुल। तो दर्शकों, आपको कर्मशील बनने की ज़रूरत है, क्योंकि जब आप कर्मशील बनेंगे तो आपका जीवन खुद ब खुद सुंदर होता चला जाएगा। आप हमारे पॉडकास्ट को फॉलो कर सकते हैं, अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं।